किसान साथियों नमस्कार आप सबका हर दिख स्वागत है अमेजिंग किसान चैनल में किसान साथियों आज हम बात करेंगे नीम्बू में एक रोग की जिसे गोमोसिस कहते हैं गोमोसिस एक फंगल रोग है जो पाइट फथोरिया नाम से भी जाना जाता है इसका मुख्य कारण जड़ों से होता है और अगर जड़ में इसका इलाज ने करा जाए तो इसे रोग पाना असंभव होता है एक किसान ऐसा भी है जी हां रविंद सियाग जो कीनू की बागवान की है लेकिन कीनू मुख्य रूप से उनका व्यवसाय है उनका बाग बहुत बड़ा है और बहुत पुराने वरक्स है आपने एक बार पहले भी पढ़ा होगा कि उन्होंने अपना एक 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 स्पेरिमेंट हमसे साजा किया था इसी बीमारी के बारे में वो था कि वेस्ट ड क्यागी जी मुझे इसका एक इलाज और मिला है जो मुझे पंजाब एग्रिकल्चर युनिवस्टी के वेग्यानिकों ने बताया था एक लिक्विड होता है सोडियम हाइपोक्लोराइट जिसे हम साधान भासा में ब्लीचिंग पॉडर भी कहते हैं और ये ब्लीचिंग लि योग होता है और दूसरा है कागज का उद्योग कागज और लुगदी बनाने में इसका बहुत महत्वपून योगदान है किसान साथियो जब मुझे उन्होंने इस बात पर चर्चा की तो मैंने पूछा कि आपने ऐसा क्यों किया कैसे ढूंड़ा आप कि अंदर क्या जिग का होता है और जो इस प्रे में डिजल का खर्चा आता है उसके अलावा साथ हजार होता था अब वो किस चीज में होता था जब मैंने उनसे बात की तो उन्होंने मुझे बताया कि इसके लिए दो दवाईया है एक है रेडो मिल गोल्ड जो सिजेंटा कमपनी की है और एक है अलियेट बायर की है कि दोनों दवाई इस रोग को रोकने में काम आती है जब ये रोग हो जाता है इसका उपचार करने में काम आती है फिर मैंने सवाल किया कि आप इसको पहचानते कैसे हैं तो उन्होंने बताया कि मार्च के मद्धे में इसका असर आना सुरू होता है और पहला अगर आप ध्यान से अपने पोधों को देखेंगे, तो इसकी एक खासियत होती है कि पूरे पोधे में अगर दस डालिया है, तो किसी एक डाली के पत्ते पीले होने शुरू हो जाएगे, उन्होंने मुझे कुछ फोटो भी भेजे हैं, जो मैं आपसे साजा कर रहा और उन पत्तों को देखकर आपको ये पता चल जाएगा कि पोधे में केवल एक ही साखा के पत्ते ऐसे हैं या सब के ऐसे हैं, पत्ते पीले होते हैं फिर सूकते हैं, उसके बाद क्या होता है कि साखा पर कहीं आपको एक गोंद सा द्रव निकलना दिखाई देता है, कुछ पोधा भी सूख जाता है और अगर एक बार डाली सूख गई तो उसको हरा करना बहुत मुश्किल है आपको उसे काटना ही पड़ेगा किसान साथियों कितना भेंकर रोग है इसलिए मैं कहता हूँ कि बाग में हफते में कम से कम दो बार अवश से जाना चाहिए और अपने पोधो को देखना चाहिए नीमबू में कैंकर रोग और ये गुमेसिस और ये डाइबैक ये तीन मुख्य रोग होते हैं अगर आपने समय पर इनका इलाज नहीं किया तो आपको बहुत नुक्सान उठाना पड़ेगा अब आईए हम देखते हैं इसका इलाज क्या है सबसे पहला आपको क्या करना है कि नीमबू वरगिये जितने भी फल है उन सब में ये रोग होता है चाहिए वो माल्टा हो चाहिए वो कीनू हो चाहिए वो नीमबू हो चाहिए वो लेमन हो सबसे पहला काम आपको यह करना है कि जो आपको भाग खराब दिखाई देरा जहां पर गोंध है उसको एक तेज साफ चाको से साफ करिए जैसे हम घर की दिवार की दराडे भी साफ करते हैं उसी परकार से साफ कीजिए साफ करने के बाद उन पर बोर्डो पेस्ट लगाईए बोर्डो पेस्ट कैसे बनाते हैं मैंने ये आपको बताया हुया है और मेरी वेबसाइट पर ये लिखा भी हुआ एक लिटर बोर्डो पेस्ट में आप सो ग्राम या सो मिली लिटर आप अलसी का तेल भी मिला लेजिए अलसी का तेल मिलाने से क्या होगा कि पेस्ट जादा समय तक आपके पोधे पर टिकेगा और बारिश से ये धुलेगा नहीं अलसी का तेल बोर्डो पेस्ट में आसानी से घुलता नहीं है कोई भी तेल लो अगर उसे किसी साधान लेक्विड में डालेंगे तो वो घुलता नहीं है उसके लिए आपको दो काम करने है या तो अलसी के तेल को गरम कर लीजिए या उसमें एक सेंपू का पोच मिला लीजिए थोड़ा सेंपू मिला लीजिए और लकडी से चलाईए तो ये घुल जाएगा जब मैंने पहली बार अलसी का तेल मिलाया अपने सी ओसी में तो मैंने पहले सी ओसी में अलसी का तेल डाल दिया कि चलो इसमें मिला लेता हूं का चिड़काओ करिये पोदेब यह कारिये आपको जो बोर्डो मिशरन का चिड़काओ है ये 15 दिन में फिर दो रहाना अब आता है आपका sodium hypochlorite जो उन्होंने हमें बताया है ये biliaching liquid होता है sodium hypochlorite अगर 5 लीटर की केन आप खरी देंगे तो आपको 300 से 400 रुपए में कहीं भी मिल जाएगा 40 लिटर पानी लीजिए और उसमें 40 ml sodium hypo chloride मिलाईए जब वो घुल जाएगा तो इसे पोधे की जड़ों में अच्छी तरह से दे दीजिए ये ध्यान रखिए कि वहाँ पहले से नमी मुझूद हो ताकि ये जड़ों में अच्छी तरह नीचे तक पहुँच जाए किसान सातियों ये जो मात्रा मैंने बताई है ये 8 वर्स के पोधे के लिए बताई है अगर आपका पोधा 4 वर्स का है तो आप इसे आदा कर दीजिए दो वर्स का है तो उससे आदा कर दीजिए इस प्रकार आप मिलाइए कम से कम 5 लिटर एक छोटे पोधे में अगर आता है तो अवश्य दीजिए छोटे में बहुत मुश्किल आता है किसान सातियों मैंने एक बार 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 बताई है और मैं फिर दो रहा हूँ कि COC का इस्प्रे आप अपने पोधों में साल में 4 बार कम से कम कीजिए और अगर हर 2 माह में एक बार करेंगे 6 बार करेंगे तो आपके पोधों में कोई रोग नहीं आएगा 4 बार इस्प्रे कीजिए और चार बार ड्रिंचिंग भी कर दीजिए, अगर छे बार करेंगे तो बहुत ही अच्छा होगा, और इन छे में से दो बार उसमें स्टरप्टो साइकलिन भी मिला लीजिए किसान साथियो, मुझे बहुत अच्छा लगता है, अब किसान अपने जो अनुभाव है मैं मुझे साजा करने लगे और आपको पता है कि ये सब मैं एक किसान ऐसा भी सीरीज के अंतरगत दिखाता हूँ जो लेख और जो विशे मुझे अच्छे लगते हैं, उन पर मैं एक लेख भी लिखता हूँ रविन सियाग जी का मैं धन्यवाद करता हूँ, उन्होंने मुझे दिया मेरे से बात भी की और मुझे जो भी मैंने उनसे पूछा मुझे बताया, जिससे कि मैं उस पर एक लेख लिख लिख रहा हूँ ये लेख दो से तीन दिन के अंदर वेब साइट पर होगा किसान साथियों, मैं एक चीज और बताना चाहता हूँ कि अब कुछ लोग मुझे बहुत अच्छे मिल गए हैं, जो अपना अनुभाव साजा करते हैं नहीं तो अधिकतर लोग क्या करते हैं, कि वो जब उनको प्रोब्लम समस्य आती है तब गुरूप में पूछते हैं और उसके बाद चले जाते हैं ये भी ध्यान नहीं रखते कि ये समस्या कम से कम दस बार बताई जा चुकी है और एक ही चीज को बार बार बताते बताते मेरा भी धहरिया जवाब दे गया इसलिए मैंने एक अलग गुरूप बनाने का निश्चे किया है जिसमें केवल वही लोग रखे जाएंगे जिनने इसमें रूची होगी जो इसमें कुछ काम कर सकेंगे, साजा कर सकेंगे और ये सारे अनुभव हम वेबसाइट पर रखते रहेंगे जिन लोगों के पास समय नहीं है गुरूप में आने का जिन लोगों के पास और कुछ समय नहीं है, जब उनको आवज सक्त्या होगी, वो वेब साइट जाएं और उस पर देख लें, इससे ही काम चलाएं, चूंकि जो ये ग्रूप होगा, ये पेड होगा, और इसमें एक फीस रखी जाएगी, जिससे के इसमें ज़्यादा भीड न करना चाहते हैं, तो मुझे अवज से लिखें, उसकी एक छोटी वीडियो बनाएं, और मैं उसको प्रस्तुत करूँगा, ज्यान बांटने से बढ़ता है, आप भी अपना ज्यान बांटिए, और दूसरों से साजा करिए, और हाँ, घर पर रहिए, सुरक्सित रहिए, अग और एक और चीज का बहुत ध्यान रखिए, कि वो अपने मुँपर एक हलका गमचा या कपड़ा बांद कर अवस्य रखे, घर जाने से पहले अच्छी तरह हाथ धोएं, खाना खाने से पहले अच्छी तरह हाथ धोएं, और पैर धोएं अच्छी तरह से इसका इंतिजाम कर घर पर रहिए सुरक्सित रहिए जान है तो जहान है इसी के साथ विदा लेता हूं धन्यवाद नमस्कार जै हिंद जै भारत बंदे मात्रा